नमस्कार, आपके साथ मैं हूं तृप्ति विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं NEWS TIMES CHAIBASA. इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आइए नजर डालते हैं सिंहभूम की खबरों पर। टोंटो थाना के सुयम्बा गांव के डिलासाई टोला निवासी पचपन वर्षीय कृष्णा उर्फ किंगकोर लागुरी की हत्या के चार आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। गिरफ्तार होने वालों में टोंटो थाना के केंजरा गांव के जगदा टोला निवासी 25 वर्षीय गार्दी हिस्सा, हस्ताहातू गांव निवासी बाली सिंह सामड और 30 वर्षीय गांजू सामड, रेंगड़ाहातू गांव निवासी 35 वर्षीय मोने मुंडारी शामिल हैं। सुईयम्बा गांव निवासी कृष्णा की 16 जनवरी 2024 को अज्ञात अपराधियों ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। घटना के संबंध में मृतक की पत्नी मुंगली लागुरी ने टोंटो थाना में 17 जनवरी 2024 को अज्ञात लोगों के खिलाफ हत्या किए जाने का मामला दर्ज कराया था। दर्ज मामले के बाद पुलिस ने अनुसंधान करते हुए कांड का उद्भेदन किया। गिरफ्तार सभी चारों आरोपियों ने गोली मारकर हत्या किए जाने की बात पुलिस के समक्ष स्वीकार किया। गिरफ्तार आरोपियों ने पुलिस को बताया कि आपसी विवाद के कारण कृष्णा की गोली मारकर हत्या की है। प्रतिबंधित भाकपा माओवादी के विरुद्ध चलाए जा रहे अभियान के दौरान पश्चिमी सिंहभूम जिला पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। अभियान के दौरान तीन आईईडी बम बरामद किया गया है, जिसे सुरक्षा बलों के द्वारा उसी स्थान पर विनष्ट कर दिया गया। पश्चिमी सिंहभूम जिला police, cobra battalion, Jharkhand Jaguar और सीआरपीएफ के द्वारा पश्चिमी सिंहभूम जिले के नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में लगातार अभियान चलाया जा रहा है। अभियान के दौरान टोंटो थाना क्षेत्र के तुम्बाहाका के आसपास जंगल और पहाड़ी क्षेत्रों में सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने के लिए नक्सलियों के द्वारा लगाया गया 10 किलो का एक आईईडी बम बरामद किया गया। वहीं गोइलकेरा थाना क्षेत्र के वनग्राम हुसीपी, लेसाडी और हाथीबुरू के पास 6 किलो और 5 किलो का आईईडी बम बरामद किया गया। बरामद तीनों आईईडी बम को बम निरोधक दस्ता के द्वारा उसी स्थान पर विनष्ट कर दिया गया। अभियान के दौरान पुलिस ने पांच स्पाइक होल भी बरामद किया है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस के अवसर पर प्रमंडलीय आयुक्त कार्यालय चाईबासा में प्रमंडलीय आयुक्त मनोज कुमार ने पदाधिकारियों और कर्मचारियों को मतदाता दिवस की शपथ दिलाई। इस अवसर पर आयुक्त ने कहा कि एक जिम्मेदार नागरिक के रूप में हमें अवश्य अपने मताधिकार का प्रयोग करना चाहिए और निष्पक्ष होकर मतदान करना चाहिए। साथ ही सशक्त लोकतंत्र में अपना योगदान देना चाहिए।
जोहार, नमस्कार। गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज का दिन संविधान निर्माताओं को समर्पित उन्हें याद करने का दिन है। हमारा भारतवर्ष युवा भारतवर्ष है। आइए आज के दिन हम संकल्प लें कि अपनी युवा शक्ति को, अपनी युवा ऊर्जा को नए भारत के निर्माण में भागीदारी बनाएं। आप सभी को पुनः गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
Japan karate association of India Jharkhand के अध्यक्ष सेंसाई पंकज कुमार सिंह की ओर से समस्त झारखंड वासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। झारखंड वैश्य संघर्ष मोर्चा के पश्चिमी सिंहभूम के जिला अध्यक्ष सुनील प्रसाद साव की ओर से झारखंड के सभी नागरिकों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। स्वच्छता का दीप जलाना है, भारत को विकसित देश बनाना है। प्लास्टिक नहीं है शान, मिलकर मिटाएँ इसका नामो निशान। नगर परिषद की ओर से समस्त नगरवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। कृषि प्रौद्योगिकी प्रबंधन अभिकरण आत्मा परिवार की ओर से पश्चिमी सिंहभूम जिला के समस्त किसानों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत गुलाबी, पीला और हरा राशन कार्ड धारी बनवाए अपना आयुष्मान कार्ड बिल्कुल मुफ्त और पाए प्रति वर्ष प्रति परिवार पाँच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज। स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा जनहित में जारी।
मैं जमुना राम कल्याण विभाग के लिपिक देशवासियों को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएँ देता हूँ। धन्यवाद।
राष्ट्रीय मतदाता दिवस के अवसर पर जिला निर्वाचन कार्यालय के तत्वावधान में गुरुवार को अनुमंडल कार्यालय परिसर से सिंहभूम स्पोर्ट्स एसोसिएशन मैदान तक प्रभात फेरी निकाली गई। प्रभात फेरी में पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर, उप विकास आयुक्त संदीप कुमार मीना, प्रशिक्षु आईपीएस, आईएफएस, सदर अनुमंडल पदाधिकारी अनिमेश रंजन, जिला खेल पदाधिकारी रूपा रानी तिर्की, सदर अंचलाधिकारी के अलावे स्कूल के छात्र छात्राएँ शामिल थे। प्रभात फेरी के दौरान स्कूली छात्र छात्राओं ने मतदान के प्रति लोगों को जागरूक किया। उप विकास आयुक्त ने कहा कि एक सशक्त लोकतंत्र के निर्माण में मतदान करना एक जागरूक नागरिक का पहचान है। हमें अपने मताधिकार का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। गणतंत्र दिवस 2024 के उपलक्ष्य में जिला मुख्यालय chaibasa स्थित पिल्लई हॉल में सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में विभिन्न विद्यालयों के छात्र छात्राओं और कलाकारों के द्वारा गणतंत्र दिवस पर आधारित रंगारंग कार्यक्रम प्रस्तुत किया गया। इस कार्यक्रम में प्रमंडलीय आयुक्त मनोज कुमार, पुलिस उप महानिरीक्षक अजय कुमार लिंडा, पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर, उप विकास आयुक्त संदीप कुमार मीणा, अपर उपायुक्त संतोष कुमार सिन्हा, सदर अनुमंडल पदाधिकारी अनिमेश रंजन, जिला परिषद अध्यक्ष लक्ष्मी सुरेन के अलावे जिला स्तरीय पदाधिकारी मौजूद थे।
जमशेदपुर के गोपाल मैदान में 28 जनवरी को होने वाले बंग उत्सव को लेकर गुरुवार को रविंद्र भवन टैगोर पार्क में एक बैठक हुई। बैठक में चाईबासा के बंग भाषा समुदाय के द्वारा यह निर्णय लिया गया कि इस कार्यक्रम को सफल बनाने में चाईबासा के बंग भाषा लोगों के द्वारा कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए अधिक से अधिक संख्या में लोगों से शामिल होने की अपील की गई। बांग्ला भाषा उन्नयन समिति के प्रदेश उपाध्यक्ष देवी शंकर दत्ता ने कहा कि कार्यक्रम में भाग लेने वाले व्यक्तियों के लिए समिति की ओर से बस की व्यवस्था की गई है। कार्यक्रम में शामिल होने वाले लोग अपना पंजीयन रविंद्र भवन के कार्यालय में करा ले। बैठक में राजकुमार सिंह, चंपा बख्शी, मनोज सरकार, रूपा दास, दोलन चटर्जी आदि मौजूद थे।
इस रविंद्रनाथ टैगोर पार्क में चाईबासा के समा तमाम बांग्ला बांग्ला भाषाभाषी समुदाय की बैठक बुलाई गई, जिसमें आने वाले 28 तारीख रविवार को सुबह 10 बजे से रात्रि 10 बजे तक रीगल मैदान, जो गोपाल मैदान के नाम से जाने जाते हैं जमशेदपुर में, विष्णुपुर स्थित, उस मैदान में बांग्ला भाषा भाषी सांस्कृतिक और उसकी कल्चर को लेकर चर्चा की जाएगी, जिसमें मुख्य रूप से बहुत सारे वक्ता रहेंगे राज्य के और साथ ही साथ पश्चिम बंगाल के और यहाँ के क्षेत्रीय जो कलाकार है वो अपना कार्यक्रम रख करेंगे प्रस्तुत।
সিলটা করো। না সিল তুলে দেবো গ্যাস বেরোবে। ওই রশিটা টেনে টানো নিজের দিকে। আগে নিজের দিকে টেনে ওপরে তোলো। উপরে লাগে না? নিচের দিকে টানো। ওই যে তারের মধ্যে সুতোটা বাঁধা আছে না ওটাকে পায়ের টানো টেনে ঢাকনাটা ভেতর দিকে করো।
उसी का स्वरूप आज हम लोग बैठक बोला है। बैठक में यह निर्णय लिया गया कि चाईबासा से 28 तारीख को सुबह सारे बांग्ला भाषा भाषी समुदाय अपने अपने जिसके वाहन है वो अपने वाहन से जाएंगे उस कार्यक्रम में, और जो व्यक्ति सुविधा नहीं अपनी गाड़ी के उसके लिए गाड़ी बस व्यवस्था की जाए।
সেটাই বলবো হ্যাঁ খুলে গেছে চাকু দিয়ে চাকু দিয়ে বা সাঁড়াশি দিয়ে টেনে এটা তারটাকে টানো না
इसी जगह से रविंद्र भवन से बस खुलेगी। जो समुदाय जाने चाहते हैं बांग्ला भाषा भाषी और बाहर के भी, वो इस कार्यक्रम में भाग ले सकते हैं।
आपसे फिर मुलाकात होगी कुछ नए खबरों के साथ। तब तक बने रहे हमारे चैनल पर। धन्यवाद।